वेल्कुम स्टुडेंट्स तो अबर मैथ स्टुडी चैनल, कम्प्लीट मैथ सॉल्यूशन आज के इस लेक्चर में हम डिस्टस करने वाले हैं नंबर सिस्टम के बारे में नंबर सिस्टम एक ऐसा टॉपिक है जो बिल्कुल प्रैमरी क्लासिस से स्टार्ट होकर हाईर क्लासिस तक जाता है और जिसमें काफी बुझाइश रहती है उन नंबर्स को डिस्कस करने की पहचानने की बच्चों को बार बार प्रॉल्म आती है तो कंप्लीट का कंप्लीट हम वो लेके आए है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आप जो नंबर सिस्टम है उसा कंप्लीट में जो नॉलिज है वो आपको मिले तो आए स्टार्ट करते हैं आज मारा टॉपिक है नंबर सिस्टम तो फर्स्ट और फाल सबसे पहले वट इस अ नंबर? एक नंबर क्या होता है? एक हम जस्ट अंक लिखते हैं 5 बोलते है इसको यह हमने लिखा यह 5 है, यह 7 है, यह 3 है यह पांच साथ तीय हैं क्या मिनिंग है इसका क्यों है यह A number is nothing in itself तो number के हम बात करते है What is a number? A number is Just a symbolic representation Of physical quantities Means भौतिक वस्तु में जो है उनकी रिप्रेजेंट करना उनको उनको दिखाने का एक तरीका है Numbers और यह numbers प्रतीक के form में होते है Symbols के form में होते है जैसे हमारे पास केले है मान लीजिए हमारे पास अलग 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 रखे हुए के लिए हम count करेंगे एक है अगर वो एक है तो उसका symbol यह है अगर वो चीजें दो है तो उनका symbol यह होगा मान लीजिए यह आपका बनाना है अगर वो जस्ट यह है तो यह एक है अगर एक और एड हो जाता है तो उसके लिए symbol हमने यह बनाया अगर एक और एड हो जाता है तो उसके लिए यह symbol हमने यह बनाया जैसे जैसे quantities बढ़ती जाएंगी, हमने जो notation दी है इनको, वो भी बढ़ती जाएगी, तो जो हम counting लिखते हैं, these are all numbers, और ये numbers को हम notation बोलते हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया कि अगर bananas, यहाँ पर 3 show हो रहे थे, आपको हमने 3 लिख दिया, और जब इस number को हम words में लिखते हैं, जैसे आप हिंदी में इसको 3 लिखिए, या इंगलिज में 3 लिखिए, तब हम इसको बोलते हैं, numeration, तब हम इसको बोलते हैं, numeration, तो यह है यह number के बारे में, अब बात करते हैं हम numbers की, numbers जो हैं आपकी, वो कितने टाइब के होते हैं, firstly हमारे पास है natural number, natural numbers, all known numbers, starting from 1 to end, are known as natural number, all naturally known numbers, that is, 1, 2, 3 and so on, are called natural numbers, एक चीज़ आपको clear हो भी होगी, कि जो natural number है, वो उन से start होते हैं, और आप to end जहां तक आप count कर सकते हो, वो एंड तक सभी natural number है, चाहिए लाख में, क्रोडों में, हजारों में जिसमें भी हो, वो सभी natural number होते हैं, तो natural number is equal to 1, 2, 3 and so on, and so on का मतलब होता है, जहां तक हम counting कर सकते हैं, वो सभी के सभी natural number है, निएक्स्ट आता है, वूल नंबर्स, वूल नंबर्स, natural number को हिंदी में प्राकीत संख्यायी में लिखते हैं, और इनको हम पूर्ण संख्याय ही लिखते हैं भूल नंबर और निचुरल नंबर में ज़स्ट इपल्ट सफ डिफ्रहयंस है जब नेचुरल नंबर में जीरो एड्ड हो जाती तो वो सारे के सारे भूल नंबर बन जाते हैं Extra all natural numbers All natural numbers इंक्टूड जीरो इंक्लूड जीरो और कार्ड वूल नंबर्स और कार्ड वूल नंबर्स फॉर एक्जम्पल वूल नंबर्स और जीरो वन टू थी फॉर एंड सो ओन तो स्षिफ यहां पर क्या जो सबसे चोटा वूल नंबर्स है यहां से निकाला सकते हैं और और वूल करते हैं वह पूर्ण संख्याएं वह कहती हैं बट आप नेच्ट हमते हैं नेच्ट कि नंबर्स next time बरते हैं आटोपिक इंटियर्स इंटियर्स पुर्णांग all natural numbers with their negatives all natural number with their negatives are called all natural numbers with their negatives are called integers जैसे कि हमारे पास natural number one two three and so on तर जाते हैं same जब हम इनके minus लेंगे minus one minus two minus three और वो भी up to countable वो सारे के सारे इंटियर्स कहलाएंगे जीरो भी इसमें इंक्लूड होगा दियर्फोर इंटियर्स जो आपके होंगे वो जीरो वान टू थी एंड्सों और नेटिव साइड में भी एंड्य सोओं यह आपके सभी के सभी इंटीजर क्या होता है नेच्राल नंबर क्या होता है, उसके बारे में जान चुके होंगे अब हम numbers के दूसरी quality के बारे में बात करते हैं जो आपको जाना ज़रूरी है Firstly हम काम करते हैं even number Even number क्या बोते है The number which are divisible by two The number which are divisible by two Are called even numbers Even numbers Some संख्याई The numbers Which are divisible by two Or Which ends with Zero Two Four Six Eight Are called Natural numbers Sorry Even numbers जो number 2 से पूरे पूरे डिवाइड हो जाते हैं वो सभी even number होते हैं दूसरे तरह में हम इसको कहें हैं अगर किसी number के end में वो कितना बड़ा number है अगर उसके end में 0,2,4,6,8 इन में से कोई भी digit लगा हुआ है तो उसको आप directly बोल सकते हो कि यह two से divisible है अगर यह नहीं है तो वो two set visible नहीं होगा और हम बोले हैं कि यह number even number नहीं है फॉर एक्जाम्पल 22 300 यह सभी even number है यह two set visible भी है और two set visible क्यों है क्योंकि इनके पिछे 0,2,4,6,8 में से कोई भी चीज आ रही है तो यह सभी even numbers है next है odd numbers इनको हम हिंदी में बोलते हैं विसम संख्यानी just इसका opposite है बिलकुल the numbers which are not visible by two the numbers which are not visible by two or answer with one, three, five, seven are called odd numbers explain करते हैं इसको जो number दो से divisible नहीं है दो से भाग नहीं हो जाते वो सारे के सारे आपके odd number होंगे और जो number या जो number एक, तीन, पांच, साथ को as a last digit होते हैं वो सारे के सारे दो से divisible नहीं होते हैं और या उनको हम odd number कहेंगे for example 351 327 323 and 38535 इन सब के पीछे 1, 3, 5, 7 and even 9 लगा हुआ है तो ये सभी के सभी क्या है odd numbers है ये हमारा even odd हो गया next हम बात करते हैं prime numbers एभज्या संख्याई जैसे इसका नाम है एभज्या वहाँ से clear है हिंदी से कि ये संख्याई कि किसी भी दूसरे number से divided नहीं होंगी other than itself the number which are divisible by one and itself one and itself other than any number our card prime numbers our card prime numbers जो संख्याई जो numbers एक को छोड़के और खुद को छोड़के क्योंकि एक से तो हर number divide हो जाता है तो एक और खुद को छोड़के किसी और number से divide नहीं होते हैं उनको हम prime numbers बोलते हैं there are lots of prime numbers for example 2 3 5 7 11 13 17 19 23 and अपसोन काफी prime numbers है एक जो हमारा है वो prime number नहीं है यह द्याद रखके एक हमारा prime number नहीं है तो यह आपके prime number होगे next है co prime numbers कई बार इनमें confusion हो जाता है prime number और co prime numbers क्या होगा co prime number का मतलब होता है सह अभाजय संख्याई वो 2 या 3 या 4 कितने भी number हो सकते हैं जो आपस में एक दूसरे से बिलकुल भी divide नहीं होते हैं बिलकुल भी में कोई common factor नहीं होता है जापनाननरे सकते होता होता है कर दासे होता है दीफशे होता है And not have any common factor, any common factor are called co-prime numbers, co-prime number. For example, 2 and 3, 17 and 19, 5, 11, 13 and 17. All are co-prime numbers, यह आपसमें डिवीजिबल नहीं होते हैं. इसके बाद हम करते हैं, numbers की representation, numbers को represent कैसे किया जाता है? हमारे पास number represent करने के दो system हैं. First is Indian Arabic system and the second is international system. Indian Arabic system, जो है, आप लोग सभी पढ़ाएं, आपने छोटी classes में सुना भी है. तो numeration system जो हमारा है, numeration system, first, Hindu Arabic system, इसको हम Indian system भी बोलते हैं. इसमें क्या होगा आपका? जो भी numbers है, उन्हों कैसे रिड़के जाता है? Once, Tense, Hundred, Thousand, Ten Thousand, Lack, Ten Lack, Crore, Ten Crore, Aram, Ten Aram. यह जो step हैं आपके, देखिए. मैं इनको डिवाइड करता हूँ. द्यान से देखिए में सभी. This is Aram. This is Crore. This is Lack. Thousand, Ten and This is Hundred. This is Tense and this is Ones. अब आपको अगर कोई भी नंबर दिया जाता है, आप उसको रिड़ करते हो. उसको रिड़ करने का एक सिंपल यही तरीक है. देखिए, मैं आपको एक नंबर देता हूँ. आप कैसे रिड़ करेंगे इसको इंडियन सिस्टम में? आप इसको कैसे लिखेंगे? बिल्कुल जो स्टार्टिंग वाला नंबर होता है. वो वन्स डिजिट होता है. Next Tense, Next 100 Next 1000 10,000 Lakhs 10 Lakhs Now you can read this with this system. 10 Lakh, Lakh Lakh में कितना आता है? 55 55 Lakhs 0,7 कितना होता है? 7 7,000 400 This is 32 This is 32 अगर हम इसकी बात करें General Notation की बात करें तो देखिए 1 means 1 10 means 1 0 100 means 2 0 1000 means 3 0 10,000 means 4 0 Lakhs means 5 0 10 Lakhs means 6 0 Krode means 7 And 10 Krode means 8 And further so on तो जब भी एनुटेशन होगी 1 Krode का जो place है वहाँ पे एक number की value ये होगी 10 Lakhs के place पे ये होगी value अब जो अगला topic है हमारा इस number के बाद मैं आपको भी बताने वाला हूँ Next topic है नंबर की face value और place value क्या होती है यही से वह clear हो जाएगा Face value और place value देखिए इसके नाम से clear है Face value जैसा कि वह दिखता है Place value वह किस जगह पे रखा हुआ है इसको बोलते हैं अंगी अमान और इसको बोलते हैं स्थानी अमान Face value में उसका face क्या है Face से कैसा दिख रहा हो वह उसकी value है और place value का मिलब किस position पे वह रखा हुआ है For example इस number में हम इस number को choose करते हैं इसका हमने place value और face value दोनों निकालना है तो Choose करिए इस number को यह number है हमारे पास 5 इसकी face value कितनी है इसकी face value just 5 है 5 ही है इसकी face value Place value कितनी है जिस place पे यह रखा है वो multiply कर दो उसको उस place की value कितनी है 5 lakh पे रखा है तो 5 zero है यहाँ पे इससे multiply होके 5 बंजा 5 और 5 zero 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि इसकी value जब 5 lakhs है इस place की value 5 lakhs है यह place value होती है और जो यह number है वो face value होगी इसकी कि आपको clear होगी और कोई भी number है आप उसको लिखेंगे कैसे अब जो number हमने आपको दिया था Indian system में लिखेंगे कैसे इसको देखिए जो भी आपके column बनी है हम comas use करेंगे number को separate करने के लिए comas लगाएंगे left के column में आपके पास 35 आया है इस सारे को हम once बोलते हैं once तो यहां पे आप कोई को मानी लगाएंगे last के तीनो Indian system में भी और international system में भी combined ही आते हैं उसके बाद का system अलग-अलग होता है 35,7,432 यह आपका था Indian system of numeration जिसमें हमने face value और place value यह दोनों को study कर लिया अब हमारे पास आता है जो दूसरा है international system international system of numeration numeration से आपको clear होगा कि किसी भी number को जब word में लिखते हैं उसको इंगलिज में numeration बोलते हैं तो जब हम international system में सब्दों को words में लिखेंगे तो कौन सा system follow करते हैं देखिए सेम का सेम प्रसीजर है बस वर्ड्स की फर्क आने वाला है one, ten, hundred thousand, ten thousand, hundred thousand million, ten million, hundred million billion, ten billion, ten billion, hundred billion तो यहां तक यह system जाता है meaning same का same है यह आपका million वाला कोलम है यह thousand वाला कोलम है यह billions वाला जो आपका common कोलम है और यह आपका once जो हमारे आज़े है और सिर्फ सेम वही का वाली है यहां पर one, one, zero, one, two, zero one, three, zero, one, four, zero, one, five, zero, one, six, zero, one, seven तो same का same है numbers को कैसे denote करते हैं इसमें हम और numbers को right कैसे करते है मैं एक number लिख के दिखा रहा हूँ आपको उस number को हमें करने वाले दिखी एक बड़ा सा number लिखते है seven, five, zero, three, zero, seven, eight, zero, three, four number की starting once से ही होगी four, three, then zero then eight, seven, zero, three, zero, five, seven अब हमने इसको numeration में लिखना है words में लिखना है then in international system how we write this number same वही का वही है column बना हुआ है हमने एक एक column को अलग-अलग रिड़ करना है millions, billions भी है हमारे पास यहाँ कुछ नहीं है, zero है तो billions के column को हम रिड़ करते है billions, कितना है seven, उसके साथ billions seven billions next, million से column देखिए कितना है 503 आल सभी को together count करेंगे 503 seven billions five hundred three millions अब अब हो गया thousand column में कितना है seventy eight seventy eight thousand and last में हमारे पास once में कितना है thirty four and thirty four यह आपका है international system place value same रहेगी place value के कोई फरक नहीं पड़ता है अगर मानके चलिए हम इसमें इस number की place value भी बात करते है तो place value क्या है इसकी three है face value same वही का वही जितने इसके बाद places है one, two, three, four, five, six उतनी zeros लग जाएंगी same like that in Indian system तो यह हमारा numeration system था Indian system और international system अब हम करने वाले है numbers की greatest और smallest number के बारे में greatest and smallest number I think all of you know that when a number is greater and when a number is smaller हमारे पास normal सा एक तरीका है बिलकुर number को छोटा बड़ा देखने का देखिए अगर कोई number तीन अंक का है और उसके बाज़ों में चार अंक एक number लिख दे दोनों में से बड़ा कौन सा है the number which has greater number of digits जिसमें ज़्यादा है वो बड़ा है obviously यह number बड़ा है यह छोटा है but अगर आपके पास same digit 1, 2, 3, 1, 2, 3 same digits में number लिख दे तब बड़ा छोटा हम कैसे देखते है उसको देखने का तरीका होता है सबसे पहले उसका सबसे last वाला अब last कहां पे होता है गिव नंबर का अगर कोई number आपके पास लिखा हुआ है इसका last यहां नहीं होता है इसका last यहां होता है क्योंकि हम read करना यहां से शुरू करते है जब आप लिखते हो numeration system के लिए लिखते ओ हुआ देखते हैं दोनों में से जिसका बढ़ा है वो नमबर बढ़ा होगा जीस ही है और फोर बढ़ा है और इसलिए नमबर बढ़ा होगा कि Ichi अफ्टर डेट नेस्ट प्वाइट पे आते हैं मान लीजीजिए depending एक्वल हें और फर्स्ट नंभर भी बराबर हे हैं तब तब क्या गरेंगे हम तब यह इपल हैं पस नंबर भी एक्वल हें देन हम next को देखेंगे, second last को, यहां 4 है, यहां 6 है, दोनों में से जो बढ़ा है, वो नमबर बढ़ा है, तो यह नमबर बढ़ा है, और same procedure up to end हम follow करते रहेंगे, यह देखने के लिए कि नमबर कौन सा बढ़ा है, और कौन सा शोटा है, I think आपको यह पतल लग गया, और कि नम find the five digit greatest number, seven digit greatest number, three digit greatest number, आगर वो आपको बोलता है कि five digit, greatest number बताइए आप, पहली उसकी condition है greatest number, और फिर five digit का, तो जो आपके पास number है, उसमें greatest number कितना है, greatest number कितना है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, zero starting, तो हमारे पास greatest number है, nine, इससे बड़ा हमारे पास कोई number नहीं है, अब nine number है, और five digit का होना चीए वो, तो simply सी बात है, greatest number है nine, और five digit का है तो उसको पांच बार लिख दो, यह आपका five digit greatest number हो गया, अब repeat करते हैं इसको, other example से, six digit volume है, six digit greatest number, तो greatest number nine, six digit का है तो उसको six time list देगे, one, two, three, four, five, यहाँ अब एक more लग जाएगा, three digit, four, seven, ten, जितने बड़िच का वो greatest number पुछे, तो उतने ही times आपने nine को लिखना है, अब बात आती है smallest number की, smallest number, मैं बोलता हूं, same लिखते है, five digit smallest number, five digit smallest number, अब आप को होगे कि जैसे, मैंने पहले बताया, कि बड़ी से बड़ी, नमबर तो मारे पास nine है, हमने उसको लिख लिख लिए पांच बार, अब smallest पूछ रहे तो आपको होगे, smallest zero है, तो पांच बार zero लिख दो, मैं लिख देता हूं, एक, दो, तीन, चार, पांच, बट, zero अपने आप में, बिना उसी दूसरे digit के, कोई value नहीं रखती है, अगर हम पांचो zero लगाएंगे, तो यह पांचो zero एक ही zero के बराबर है, कोई फरक नहीं पड़ने वाला, यह कोई number है खी नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम maximum 4 zero तो लगा लेंगे, लेकिन last में एक, एक हमें सबसे छोटा, इसको छोड़के, इसको छोड़के, बाकी जो smallest number है, वो लिखना पड़ेगा, तो zero को अगर खटा दें, उसके बाद smallest number कौन सा है, one, तो यह लगाना पड़ेगा, इसको हम पीछे भी नहीं लगा सकते, अगर आप कहो के 4 zero लगा लगे, और पीछ एक लगा दो, तो भया, यह एक ही रह जाएगा, बस, zero का आगे कोई value नहीं है, बिना खटी, zero की value किसी भी number के पीछे होती है, बिल्कुल starting में, किसी number में, बिल्कुल starting में, zero की value नहीं होती, तो हम क्या करेंगे, जैसे five digits smallest number बताना है, तो four zeros लगाएंगे, और एक single digit लिखें seven digit है, six zeros लगाएंगे हैं, और seventh की जगा पे हमें smallest number one लगाना पड़ेगा, तो यह आपके smallest और greatest number हो गए, उसके बाद, थोड़ा सा हम आगे चलते हैं, fraction के बारे में, वो भी एक numbers का हिस्सा है, fraction के बारे में, आपने सुना भी बबाद, जर्नल fraction क्या होता है? fraction is a part of whole, इसको भिन भी बोलते हैं, अनुभाग भी बोलते हैं, what is fraction? fraction is a part of whole, पूरे का एक खिस्सा जो होता है, उसको fraction बोला जाता है, but mathematical language में हम क्या लिखेंगे? a number, which can be written in form a over b, a over b, मैं इसको पर्शलिक देता हूँ, a over b, where a and b are two natural numbers, two natural numbers, and b cannot be equal to zero, अब मैं इसको clear करता हूँ, देखिए आपका, कोई भी number, जिसको हम a बटे b की form में लिख सकें, जैसे, 3 over 5, यह a यह b, इस form में लिख सकें, वो fraction होते हैं, उसमें condition है, जहां पर a और b दोनों, a over b is equal to 3 over 5, a 3 है, b 5 है, तो a over b जो है, वो दो natural numbers है, means, वो one से start होते हैं, zero नहीं, और minus के number कोई भी integer नहीं आएगा इसमें, पिर, तो वो सारे के सारे हमारे fractions होंगे, यह 3 over 5, 7 over 5, 6 over 5, and 9 over 4, etc, यह सभी के सभी क्या होंगे, fractions होंगे, तीर है, और अगर इसका physical, या journal language में बात करें, fraction क्या होता है, the part of total, part of total, मान लिजीए, आपके पास, यह एक copy का page है, आप इसको divide करते हो दो में, तो यह दोनों fraction है, यह दोनों fraction मने किसका, पूरे का, 1 over 2, एक के दो हिस्से हमने कर दिये, अगर आप इसका further बनाते हो, तीम, तो एक के आपने तीम हिस्से कर दिये, यह fraction की journalism, journalism form है, जर्नल form है, आप किसी भी चीज़ को कितने भी इस्सों में divided कर सकते हो, यह है आपका fraction, next है हमारे पास, जो बहुत important भी है, rational numbers, rational numbers, same का same कुछ-कुछ इसी जैसी definition है यह, fraction जैसी, but a little bit difference is in the definition of fraction, rational number than the fraction, a number which can be written in form P over Q where P and Q are any integer and Q is not equal to 0 and called rational number तही क्या है, यहाँ पे P और Q integer भी हो सकते हैं, integer मैंने आपको बताया है, क्या होता है, all natural number including their negatives और fraction में, शिरफ positive numbers होंगे, जब fraction में negative shine आ जाएगा, तो वो fraction आ रहेट के rational number बन जाएगा, for example, 3 over 7 is a fraction, but minus 3 over 7 is a rational number, minus 3 over 7 is a rational number, also 3 over 7 is a rational number and also a fraction, हमने बोलाया है, के P over Q are any integer, अब integer में तो all natural number with their negatives आते हैं, वो प्लस में भी हो सकते हैं, और, minus में भी हो सकते हैं, but fraction में totally positive आले आएगे, और rational number में positive और negative दोनों आएगे, यहां से हमें conclusion निकालते है, आएगे, all fractions are rational numbers, all fractions are a rational number, but all rational numbers are not a fractions, तो यह हमारा fraction और rational number में difference है, बहुत पार हमने देखा हैं, के बच्चों में यह बड़ा confusion रहता है, कि जो fraction है तो rational number hai, तो fraction क्यों नहीं है, मैं बड़ा सपस्ट कर देता हूं, आपको, rational number और fraction में एगे difference है, a fraction with negative sign is a rational number, नेक्स हम बात करते हैं दो रैशनल नंबर के बीच का रैशनल नंबर निकालना नंबर बिट्वीन रैशनल नंबर बिट्वीन टू रैशनल नंबर रैशनल नंबर बिट्वीन टू रैशनल नंबर अगर आपने एक ही निकालना है तो उसका त्रिया गया माली थे हमारे पास दो रैसनल नुम्र है 3 over 5 and 7 over 5 वाने के चलते दो रैसनल में इनके बीच का निकालना है तो बड़ा असान है इन दोनों को एड़ करके और आप 2 से डिवाइड कर दें देखिए 5L से मा आएगा 3 plus 7 over 2 10 over 5 over 2 and 2 over 2 is equal to 1 यह आपका रैसनल नंबर है जब एक या दो निकाल रहे हों तो हम इसलिस मैफल से निकाल सकते हैं तो अभी हम इन दोनों के बीच का है अगर आपको एक रैसनल नंबर और निकालना है वो दो कहता है इनके बीच में तो आप इन दोनों को एड़े करके 2 से डिवाइड करके एक rational number निकाल लो इन दोनों को एड़े करके और 2 से डिवाइड करके rational number निकाल सकते हैं बट अगर आपको कोई बोल दे के इन दो numbers के बीच में 10 rational number निकाली है 5 rational number निकाली जैसा के अब बोर्ड क्लासिस में 8 में होता है और 10 में की प्रिवारी ये संग आ जाता है तो रैशनल नंबर ज्यादा हो जाए तो हमने क्या करना है और फ्रेक्शन भी इवन सा नाव हो देखिए आपके पास है फ्रेक्शन्स यह हमारा लास्ट टोपिक है 7 over 3 and 8 over 2 8 over 5 कर लेते हैं तो हमने 10 रैशनल नंबर निकाल लिए इनकी दोनों के बीज में तो वह वाड़ा जो मैठोड हम पहले लगा रहे थे के आड़ करके 2-3 ड़ाड़ कर लो बहुत कम्पलिक्टिट हो जाता है बहुत लंबा हो जाता है इतना टाइम वरेक्श नहीं होता है तो इसमें हम क्या करते हैं देखिए हम दोनों के डिनोमिनेटर को सेम कर लेते हैं जिससे उनके बीच 10 रैशनल नंबर आ जाएं कैसे हैं 3 और 5 15 कर लें हम और यहां 15 कर लेते हैं देखिए 7 over 3 5 से multiply करके दीचे 15 हो गया और इसको 3 से करके 15 हो गया जूरी नहीं है कि पहली बार में आजेगे अब हमने क्या देखने है नीचे बराबर करने की बार हमने क्या देखना है कि जो ऊपर के नंबर है नीचे वाले को छोड़ दा उपर के नंबर है उनके बीच में 10 नंबर से gap है कि नहीं है जैसे है 24 से 35 है usually है 25, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4 10 numbers का difference है यह हमारा पहले ही बार में हो गया कई बार क्या होता है कि जैसे हमने इको equal किया difference यहाँ पर कम आता है तो फिर हम next step पर जाएंगे जैसे 15 के बाद जो denominator है तो कितना equal किया जा सकता है 15 के बाद 6, 7, 8, 9, 10 10 पर equal किया जा सकता है 3, 10 जा 30, 6, 5 जा 30 तब वहाँ पर नंबर बढ़े आएंगे और जो तने आपको चीहें 10, 8 जो भी चीहें वो आपको separately वहाँ मिल जाएंगे अब हमारे पास देखिए यह step यही का यही करना था हमने 3 and 2, 5 हमने denominator को equal कर लिया denominator को equal करने के बाद हमने फिर नीचे कुछ ली देखना है उपर ही देखना है अब इनके बीच के नंबर लिख रहे हैं हम देखिए 34 और 15 33 और 15 32 और 15 31 और 15 30 और 15 29 और 15 28 और 15 27 और 15 26 और 15 25 और 15 and last 24 और 15 अब हमने इन दोनों के बीच के 10 बताने दे count करिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इस तरीके से आप 2 rational numbers के बीच का rational number निकाल सकते I hope यह आपको समझ आया होगा और इसको बार बार देखके एक ही बार देखने से टोपिक आपको clear नहीं होगा बार बार देखके आप इसको clear कर सकते हैं